उनको घरमा संगित को माहल हुं थियो। हजुर बुआ भजन गाउं थी। बुआ मारुनी नास थी। उनको कलीलो मनमा साने देखी संगित रसीलो भायर बसे। तरा बुआ को जागिर थे ना। पुर्ख्यावली संपती थे ना। चुलो बालना का लागि उनी काम खोजन भारत गई रहम थी। उनको बाल्लेकाल आर्थिक अभाव रजातिये उत्पिडन को कुहिरों मा रुम्मली दई कुछ्डियो। तरा जती अभाव भायपनी उनको गीद कुन गुनावनी मन भने कहिलेई अलमलियना। उनले कक्सा आठमा हुदा इसकुलमा आमा संबंदी गीद गाये। उनको गायन सैली सवयले रुचाये। त्यो पहिलो पटक को पुरस्कार र बधायले हुशला रा आत्मभिश्वास बढ़ायो। संगित प्रतिक को मह थपी दियो। उनी गीद गायूदै गायूबाट सहर पसे। संबभ भैसंबा का सांगितिक माहुल पच्छाय। सपना पच्छाय रादा भोको पेट संग जुद्न होटल मा काम करे। फर्णी सर मा काट गोटे। रेडियो मा आवास दिये। दोहरी सांज मा रुमल लिये। आर्थिक अभाब अंते का लागी कुने ब्यला बिदेशिने प्रयास्पनी गरे। तरह कलकार बनने सपना उनका आखा बाट कहिले हराय न। उनले संगित को लए समाती रहे। दोहरी सांज बाट थालेको गायन मेला महत्षमा पोग्यो। कहिले देशमा तक कहिले बिदेशमा पोग्यो। दोहरी ब्याटल मार्षवत नया प्रयाक गरे पछी लोक संगित स्यत्रमा उनको चर्चा एका एक चुलियो। तेश पछी सारुजनिक भायको गलवन्दी गितले तियो चर्चालाई थाप नया उचाईमा पुराई दियो। उनले प्रशस्त प्रशंचा कमाई। आफलाई मन लागेको बिशेमा गित गाउनी इस्थान बनाए। उनका पछिल्ला गीत हरुमा उनी मनुरंजर मात्र हैना सामाजिक न्याएर समान्ता को बिशेपनी गाई रहका सन। मेरो पनी हैनारा युद्धेश। बोला माया कुरा बुजनु पर्शा लगायत का गीत हरु करणों दर्शगले अत्यादिक रुचाई रहका सन। इसले उनको गाये न्यात्रलाई नया जिमेबारी दियेको सा। साय तेसेले होला उनी भन्ना थालेका सन। अब अम मैं ले भोगेको उत्पिडण को गीत काऊश। बिक्रम सम्भत दुहेजार सट्चाली साल मा बागलूं को धमजामा जन्मेका प्रकास सपूत चर्चित लोक दोहरी गायक हन। बिगत दस बर्श देखी लोक संगीत मा होमेका प्रकास ले दुई से भन्दा बड़ी म्यूजिक भीडियो बनाई सके कासन भने दुई दर्जन भन्दा बड़ी गीत गाय सके कासन। उनी चुनवती हरु बाट कहिलेई भागे नन, आसा मारे नन, मनले रोजे को बाटेई बाटो उनी बगी रहे।